सो हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम बात करेंगे veterinary medicine list के बारे में, पशु रोग दवाइयों के बारे में कि आप कौन सी मेडिसिन, चाहे वो कोई मेडिसिन है, सिरप है, इंजेक्शन है, उसको किस डिसीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं या फिर कितनी मात्रा में, कितनी डोज में आप अपने पशु को लगा सकते हैं और उसका रूट क्या रहना चाहिए। तो अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel Mukhtiar pet care subscribe नहीं किया है, नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर आप हमारे YouTube channel Mukhtiar pet care को Subscribe कर सकते हैं। साथ में बेल आइकॉन जरूर दबाएं और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। सो अब बात करते हैं पशु रोगों के बारे में, आप कौन कौन सी मेडिसिन किस रोग में यूज़ करें, किस डिजीज़ में लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेडिसिन्स के बारे में, तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन के बारे में। सिप्रोफ्लॉक्सासिन एक इंजेक्शन रूप में आता है या फिर सिरप रूप में आता है। तो ये एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जिसे हम जीवाणुनाशक इंजेक्शन बोलते हैं। इसे आप एंटीबायोटिक के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। ये किस किस डिसीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो आप इसे कैटल, गॉट, सीप मीन्स गाय, भैंस, भेड़ और बकरी में यूज़ कर सकते हैं। अगर उसमें अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, किसी भी प्रकार की ऊपरी जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन रहती है, उसमें यूज़ कर सकते हैं। जीआई इन्फेक्शन में यूज़ कर सकते हैं, एंटीरोटॉक्सीमा में यूज़ कर सकते हैं, मस्टैटिस में आप इसे लगा सकते हैं, एंथ्रिक्स में लगा सकते हैं। अगर एंथ्रिक्स है तो इसके लिए आप हमारी वीडियो देख सकते हैं, एंथ्रिक्स क्या है उसमें यूज़ कर सकते हैं। सेप्टिक आर्थराइटिस में यूज़ कर सकते हैं जिसमें जॉइंट में इन्फ्लेमेशन आ जाती है, उसमें यूज़ कर सकते हैं। यूट्राइन या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद डॉग और कैट में या फिर पोल्ट्री में आप किस किस डिसीज़ में यूज़ कर सकते हैं। डॉग और कैट में आप R T I, U T I, G I infection में यूज़ कर सकते हैं, means respiratory tract infection, urinary tract infection या फिर स्किन और बोन जो इन्फेक्शन है, अगर चमड़ी या फिर हड्डियों की कोई इन्फेक्शन है उसमें यूज़ कर सकते हैं। पोल्ट्री में आप कॉलीसेप्टिसीमिया में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इन्फेक्टिस कोर्जिया में यूज़ कर सकते हैं, सीआरडीआई में इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में कि आप कितनी डोज अपने पशु को लगा सकते हैं और किस रूट के द्वारा लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आप इसे ओरल दे सकते हैं अगर सिरप है, अगर इंजेक्शन है तो आप आईएम या आईबी रूट के द्वारा आप अपने पशु को लगा सकते हैं। डोज जो है डॉग और कैट में आप पाँच से पंद्रह M G per K G body weight के हिसाब से लगा सकते हैं। कैटल, सीप, गॉट में आप चार से पाँच M G per K G body weight के हिसाब से लगा सकते हैं। आपने ये प्रेग्नेंट एनिमल्स में यूज़ नहीं करना है क्योंकि ये बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक रहती है। तो प्रेग्नेंट एनिमल्स के लिए आप कोई और जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन है आप उसे यूज़ कर सकते हैं, सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूज़ ना करें। इसके बाद बात करते हैं विटामिन ए के इंजेक्शन के बारे में। इसमें बीरबैक प्रोबिट ए की बात करते हैं। तो आप विटामिन ए का इंजेक्शन कौन कौन सी डिसीजेस में अपने पशु को लगा सकते हैं इसके बारे में बात करेंगे।
तो इसे आप जो है हाइपोविटामिनोसिस ए में यूज़ कर सकते हैं। अगर विटामिन ए की कमी है, आपके पशु को विटामिन ए की कमी रहती है, ऐसी स्थिति में आप इस इंजेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। इनफर्टिलिटी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पशु में बांझपन है, चाहे वो विटामिन ए की कमी के कारण है, उसमें भी आप इसे लगा सकते हैं। जो नाइट ब्लाइंडनेस होती है, जिसे हम अंधराता बोलते हैं, अंधेरा होते ही पशु को जो है दिखाई देना बंद हो जाता है, ऐसी स्थिति में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सपोर्टिव थेरेपी में आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आरटीआई, यूटीआई और जीआई इन्फेक्शन में सपोर्टिव थेरेपी के तौर पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसकी जो डोज है, विटामिन ए का इंजेक्शन जो है, इसकी डोज जो है वो आप कितनी डोज अपने पशु को दे सकते हैं और किस रूट के द्वारा देना है। तो कैटल में जो है आप दो एम एल से तीन एम एल पर 400 के जी बॉडी वेट के हिसाब से आप अपने पशु को लगा सकते हैं। डॉग और कैट में अपने 600 से 800 इंटरनेशनल यूनिट लगानी है पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से। आप इसे ऑरल या I am root से लगा सकते हैं। अगर सिर पर तो ऑरल दे सकते हैं, इंजेक्शन है तो I am root के द्वारा यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अपने ये ध्यान रखें कि आप इसे प्रेग्नेंट एनिमल्स में यूज़ ना करें, प्रेग्नेंट एनिमल्स में आप ये इंजेक्शन ना लगाएं। इसके साथ आप अपने पशु को ओवरडोज में ये इंजेक्शन ना लगाएं। इससे जो है पशु के जॉइंट या फिर जो हड्डियों में दर्द होना स्टार्ट हो सकता है या फिर डर्मेटाइटिस जो है पशु को हो सकती है। तो ये हमारी कुछ मेडिसिन थी, इंजेक्शन थे जिसे आप अपने पशु में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि ये खुद घर में यूज़ ना करें, किसी वेटनरी ऑफिसर या डॉक्टर की देखरेख में आप ये इंजेक्शन जो है अपने पशु को दें या फिर उसकी सलाह से ही ये अपने पशु को लगाएं। तो ये थी हमारी वीडियो वेटनरी मेडिसिन के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को, साथ ही साथ Share करें इसे अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इस वेटनरी मेडिसिन के बारे में पता चल सके और वो भी इनके बारे में जान सके। तो ऐसी ही वेटनरी मेडिसिन या फिर वेटनरी की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। Thank.